तो भाई अपनी पेरिसाइक्लिक की पढ़ाई अभी तक हमने जितनी करी है उसके बेसिस पे गेट प्रीवियस ईयर में क्या क्वेश्चन पूछे गए एक बार उन्हें डिस्कस कर लेते हैं। दो हज़ार से स्टार्ट करेंगे और दो हज़ार अठारह उन्नीस तक जितने भी क्वेश्चन इस टॉपिक से रिलेटेड पूछे गए हैं वो सारे यहाँ पे डिस्कस करूंगा। सिग्मा ट्रोपिक और इलेक्ट्रोसाइक्लाइजेशन के क्वेश्चन तुम्हें इस वीडियो में मिलेंगे और साइक्लो एडिशन वाला पार्ट मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं। तो मैंने जितनी भी तुम्हें पेरिसाइक्लिक पढ़ाई है बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करके नेट गेट में जो भी सवाल बन सकता है, जो भी कंसेप्ट वो पूछ सकता है, सब डिस्कस करा है। उसके बाद तुम्हारे गेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे हो जाएंगे और नेट की भी वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो कह सकते हैं कि पेरिसाइक्लिक को हम ऐसे पैक करके रखा जा सकता है कि इस टॉपिक से कुछ भी आएगा, कुछ भी पूछेगा, उसे हम टैकल कर सकेंगे। तो देखना क्या क्वेश्चन। तो ये बोल रहा है कि the following tetraene upon photolysis give. दो हज़ार में क्वेश्चन पूछा। फोटोलिसिस का मतलब क्या है कि इसे फोटोकेमिकल कंडीशन दी है और तुम्हें सिस्टम पहचानना है इसमें कि सिस्टम कैसा है। ये कॉन्जुगेटेड है, तुम्हारे कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड है, तो यहाँ पे तुम्हारी इलेक्ट्रोसाइक्लाइजेशन हो सकती है, इलेक्ट्रॉन ऐसे घूमेंगे, ये बॉन्ड इधर और ये यहाँ पे उठ के सिग्मा बॉन्ड बना लेगा। और इलेक्ट्रोसाइक्लाइजेशन की खास बात यही है कि ये फोटोकेमिकल कंडीशन में भी होगी और थर्मल कंडीशन में भी हो जाएगी। सिर्फ फर्क किस चीज का आएगा, डिफरेंस आएगा कि जो प्रोडक्ट बन रहा है उसकी स्टीरियो क्या है। स्टीरियो कैसे पहचानेंगे, तो स्टीरियो को पहचानने का पहला रूल क्या है, या फिर मैं कहूं स्टेप फर्स्ट क्या है कि तुम पहले सिस्टम पहचान लो। सिस्टम कैसा है, ये कितने पाई इलेक्ट्रॉन इसमें इन्वॉल्व है, तो कहोगे एट पाई इलेक्ट्रॉन है, जो कि किस कैटेगरी में आएगा, फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन की कैटेगरी में। अगर उसे दो कैटेगरी हो सकती है, फोर एन और फोर एन प्लस टू, तो ये हमारा छोटा बच्चा, छोटी वैल्यू आएगी यहाँ पे। तो छोटे बच्चों को क्या पसंद है, दीपिका पादुकोण। तो यहां से फोटोकेमिकल में डिसरोटेशन होगी और थर्मल कंडीशन में कोन रोटेशन होगी, ठीक है। तो यहां से देखो कि फोटोकेमिकल कंडीशन दी है तो कैसी रोटेशन देखने को मिलेगी, डिसरोटेशन। नेक्स्ट मुझे क्या करना होता है सेकेंड स्टेप में कि मैं एंडिंग जो एल्कीन्स है, एंडिंग एल्कीन्स है, इनकी ज्योमेट्री पता करूंगा। ये कैसी है भाई, इसमें हाइड्रोजन इधर, ये हाइड्रोजन इधर, ये ई टाइप एल्कीन है, इसमें हाइड्रोजन इधर है, ये हाइड्रोजन इधर है, ये भी ई टाइप एल्कीन है। तो स्टेप सेकंड में अगर दोनों एल्कीन ई टाइप आए या दोनों एल्कीन जेड टाइप आए तो इसे क्या बोला जाएगा कि जो एल्कीन है उसके ग्रुप मेरे अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। कैसे, अपोजिट डायरेक्शन में। और अगर ऐसे आ जाता कि ई जेड है तो उसे बोलते कि कैसे ग्रुप गए हैं हमारे सेम डायरेक्शन में। तुम वैसे भी देख सकते हो भाई कि ये तुम्हारा सी एच थ्री है, ये इधर गया और दूसरा सी एच थ्री बिल्कुल इसके अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। तो तुम्हें दो चीजें पता लगी, अपोजिट डायरेक्शन में रोटेशन तुम्हारी डिस है, तो कैसे फाइनल पहुंचोगे कि अपोजिट डायरेक्शन में डिस रोटेशन से कैसे प्रोडक्ट मिलेंगे तुम्हें, यहां से तुम्हें सिस प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे। कुछ इस तरीके का तुम्हारा यहाँ पे रोटेशन होगा। देखो भाई प्रोडक्ट क्या बनाता हूं, प्रोडक्ट कैसे बनेगा, कुछ इस तरीके से यहाँ पे डबल बॉन्ड आएगा, इधर डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, इधर तुम्हारा ये एस पी थ्री कार्बन और एस पी थ्री कार्बन। तो क्वेश्चन यही है कि जो S P three hybridised carbon है उसमें जो मेरे सी एच थ्री है वो दोनों सिस पोजीशन पे जाएंगे, और यही वो तुमसे क्वेश्चन में जानना चाहता था। तो ये हमारा सी एच थ्री और ये सी एच थ्री। तो कुछ इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो, पहले खुद से क्वेश्चन को पढ़ लो। मैं बोल रहा हूं the product of the following photochemical reaction. सामने कंडीशन दी है, सामने सिस्टम दिया है, फोटोकेमिकल कंडीशन है, तुम्हें बताना है प्रोडक्ट क्या बनेगा। एक बार खुद से ट्राई करो और उसके बाद देखना कि कैसे अप्रोच करना था। ठीक है, तो देखो भाई कैसा सिस्टम है। सबसे पहले तो तुम्हें सिस्टम पहचानना है कि इसमें PERICYCLIC रिएक्शन कौन सी हो सकती है। तो ये सिस्टम है कॉन्जुगेटेड है, कॉन्जुगेटेड है और उसके एंड में दो S P three hybridised carbon है। देख लो यहाँ पे तुम्हारा कॉन्जुगेशन खत्म और एंड में दो S P three hybridised carbon है। तो यहाँ पे ये कंटेंडर बन जाता है तुम्हारे इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिंग ओपनिंग रिएक्शन के लिए। कैसे बनेगा समझना कि देखो भाई, अगर तुम्हें ऐसे सिस्टम दे दे, यहाँ पे ये दो S P two hybridised carbon और यहाँ पे दो एंडिंग कार्बन कैसे एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड, यहाँ पे भी इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिंग ओपनिंग होगी और इधर भी वैसे ही सिस्टम है S P two S P two और कोनों में एस पी थ्री कार्बन। तो देखना कैसे, कैसी कंडीशन दी है, फोटोकेमिकल कंडीशन। इसमें इलेक्ट्रॉन कैसे घूमेंगे, ये सिग्मा बॉन्ड इधर, ये आगे मूव करेगा और ये इधर मूव कर जाएगा, कुछ इस तरीके से इलेक्ट्रॉन घूमेंगे। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, प्रोडक्ट बन सकता है कुछ इस तरीके का। प्रोडक्ट यहाँ पे कुछ ऐसा आएगा। इसमें अब तुम्हें डिसाइड करना है कि जो ये लास्ट में एल्कीन बनी है ये कैसी होंगी, इसमें मिथाइल ग्रुप कैसे जाएंगे। दो एम ई है इसमें, दो एम ई है, तो यही तुमसे एक्चुअल में क्वेश्चन पूछना चाह रहा है कि एम ई ग्रुप की ज्योमेट्री क्या रहेगी, ये ट्रांस बनेंगे ये वाले डबल बॉन्ड या सिस बनेंगे, कैसे पहचानेंगे। तो देखो भाई, पहला रूल कि कैसा सिस्टम है, कितने इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है, four n plus two, six pi electron इसमें इन्वॉल्व है। जिसमें अगर मैं कंडीशन कैसे दूं, ये बड़े बच्चे हैं, बड़े बच्चों को कौन पसंद है, प्रियंका चोपड़ा। फोटोकेमिकल में कौन रोटेशन, थर्मल में डिसरोटेशन। तो यहाँ पे फोटोकेमिकल कंडीशन दी है तो रोटेशन कैसी होगी मेरी, यहाँ पे कौन रोटेशन देखने को मिलेगी। अब कौन रोटेशन से क्या होगा इसको समझना है तुम्हें, इसको समझना है। देखो ये जो दो कैप है ना इस मार, इन मार्कर की, इनको मानो सी एच थ्री है, तो दोनों सी एच थ्री ऊपर की साइड है, दोनों सी एच थ्री ऊपर है, और जो मेरे ये दो हाथ हैं इनको मानो कैविटी। अब मैं जो बोल रहा हूं उसे सुनो। कोन रोटेशन क्या होती है कि दोनों एक डायरेक्शन में मूव करेंगे, चाहे क्लॉकवाइज रोटेट कर जाए चाहे दोनों एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर जाए। तो क्या बोल रहा हूं कि इस तरीके से दोनों सी एच थ्री है मेरे जो कैप है, अब मैं इनको एक डायरेक्शन में रोटेट करवाता हूं तो देखना ये वाला कैविटी के बाहर गया, जो मेरे हाथ हैं ये हाथ के बीच में कैविटी है, ये कैविटी के बाहर गया, और इसको इधर रोटेट करूंगा तो कैविटी के अंदर गया। दोबारा देखना, अगर मैं इधर रोटेट कर दूं तो ये कैविटी से बाहर जाएगा और ये कैविटी के अंदर जाएगा। तो यहां से तुम्हारा कंक्लूजन क्या निकला कि अगर एक मिथाइल ग्रुप मेरा कैविटी के अंदर गया है इधर की साइड, तो दूसरा मिथाइल ग्रुप मेरा किधर जाएगा, कैविटी के बाहर। कुछ इस तरीके का प्रोडक्ट बनेगा। और ये तुम्हारी जो रिंग के अंदर की चीज है इसको मैं कैविटी बोल रहा हूं। तो यहाँ पे तुम्हारा एक डबल बॉन्ड तो सिस बनेगा और एक डबल बॉन्ड तुम्हारा ट्रांस बन जाएगा। कुछ इस तरीके से इसका प्रोडक्ट होगा। अब देखते हैं कि नेक्स्ट ईयर में क्या क्वेश्चन पूछा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं। देखो क्या बोल रहा है, the major product formed in the thermal reaction given below. ये सिस्टम है, इसे थर्मल कंडीशन दी है, मतलब हीट कर रहे हैं। तो यहाँ पे कौन सी रिएक्शन हो सकती है? तो पहला काम होता है रिएक्शन में पेरिसाइक्लिक में कि पहले सिस्टम पहचान लो कि ये कैसा सिस्टम है कि डबल बॉन्ड पे डायरेक्ट ऑक्सीजन जुड़ा है, डबल बॉन्ड से डायरेक्ट ऑक्सीजन जुड़ा है, तो इसे बोला जा सकता है कि ये विनाइलिक विनाइलिक ग्रुप हुआ। उसके बाद डबल बॉन्ड से नेक्स्ट कार्बन पे ऑक्सीजन जुड़ा है, इसे क्या बोला जा सकता है कि ये एलाइलिक ग्रुप हुआ। और ये सिस्टम क्या बना, विनाइलिक एलाइलिक ईथर। अगर तुम्हारे कुछ याद आ रहा हो कि ऐसे सिस्टम कैसी रिएक्शन देते हैं, कैसी रिएक्शन ये देंगे, तो यहां पे तुम्हारे रिएक्शन का नाम होगा Cope Claisen rearrangement, Cope Claisen rearrangement. Three three sigma tropic reaction यहां पे होगी और मैं नंबरिंग कर देता हूं। देखो वन टू और थ्री, और यहां पे देखो वन टू और थ्री। जोन सा बॉन्ड इसमें टूटेगा वो क्या है कि वन वन के बीच बॉन्ड टूट जाएगा। कौन सा, मैं रेड मार्क कर रहा हूं कि ये बॉन्ड तो टूटेगा और थ्री और थ्री के बीच में बॉन्ड बनेगा। तो देखना इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट कैसे होगी कि अगर मैं इस इलेक्, इन इलेक्ट्रॉन को इधर शिफ्ट कराऊं, जैसे ही इधर शिफ्ट होंगे ये वाला जो थर्ड कार्बन है ये इससे बॉन्ड बनाएगा और ये इलेक्ट्रॉन मेरे आगे शिफ्ट हो जाएंगे। तो ये इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट कुछ इस तरीके से होगी और इसको बहुत ध्यान से समझना कि वन वन के बीच बॉन्ड टूटा, इलेक्ट्रॉन आगे मूव करे, ये साइक्लिक वे में आगे मूव करे और ये इधर आ चुके हैं। तो यहां से क्या प्रोडक्ट बना उसको समझो। देखो कुछ ऐसा सिस्टम है, ठीक है, और यहां पे जो बॉन्ड था इस ऑक्सीजन और ये वाला, ये बॉन्ड टूट चुका है। उसके बाद यहां पे जो डबल बॉन्ड था वो आगे मूव कर गया, कुछ इस तरीके का सिस्टम बनेगा। अब इससे कनेक्टेड देखना क्या चीजें हैं, यहां पे तुम्हारे एक बॉन्ड जो कि अब डबल हो चुका है, सिंगल बॉन्ड, और यहां पे एक कार्बन है, और इस कार्बन का बॉन्ड, इस कार्बन का बॉन्ड किसके साथ बना है, इसके साथ। तो यहां से समझ लेना इंपॉर्टेंट चीज, ये बॉन्ड बना है, ठीक है। अब ऐसा सिस्टम तो तुम्हें उसमें मतलब कि ऑप्शन में देगा नहीं, इसको अच्छे से अगर मैं ड्रॉ करने जाऊं तो क्या बनेगा उसको समझो कि देख भाई वन टू और थ्री फोर फाइव और सिक्स, कितने मेंबर की रिंग बन जाएगी यहाँ पे, सिक्स मेंबर की। किस तरीके से मैं बना देता हूं, देखो यहां पे कितने मेंबर की रिंग बन गई, सिक्स मेंबर की, one two three four five, four और फाइव के बीच में आ गया डबल बॉन्ड, और उसके बाद फोर फाइव के बीच में डबल बॉन्ड आया, और फर्स्ट कार्बन से क्या जुड़ा है तुम्हारा, फर्स्ट कार्बन से जुड़ा है C double bond O H. कुछ ये प्रोडक्ट तुम्हारे सामने होगा और सिंपल इसे टिक तुम्हें कर देना था। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो अपने आप, उसके बाद तुम यहाँ पे सॉल्यूशन देख लेना किस तरीके से उसे अप्रोच करना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मैं रीड कर देता हूं। The two pericyclic reaction successively involved in the thermal transformation. जो नीचे सिस्टम दिया है इसे थर्मल कंडीशन दी है, और यहाँ पे कुछ PERICYCLIC रिएक्शन हुई है, दो PERICYCLIC रिएक्शन हुई है, कुछ प्रोडक्ट बना है, और वो प्रोडक्ट तुम्हारे गेट के पेपर में बना के दिया था कि हाँ भाई ये प्रोडक्ट बना है, ठीक है। तुम्हें बस ये बताना था कि स्टेप क्या इन्वॉल्व है। तो पहले तो मैं प्रोडक्ट बना देता हूं कि वो प्रोडक्ट कैसे बना था, और उसमें तुम स्टेप पहचान लोगे। तो देखना भाई कि क्या है, कुछ इस तरीके का सिस्टम है, कुछ ऐसा सिस्टम, यहां डबल बॉन्ड है, इधर डबल बॉन्ड, ये और ये। अगर इसे मैं क्या कैसी कंडीशन दूं, थर्मल कंडीशन, तो भाई ये कॉन्जुगेटेड डाइइन है। कॉन्जुगेटेड डाइइन में अगर थर्मल कंडीशन दूं तो यहाँ पे तुम्हारी इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिंग क्लोजिंग हो सकती है, और ये इधर, ये इधर, और ये यहाँ पे तुम्हारा सिग्मा बॉन्ड बनाएगा। तो यहां से क्या सिस्टम बनेगा, तो उसे मैं इधर बना रहा हूं, यहां पे डबल बॉन्ड इधर, और ये सिस्टम तुम्हारा बन जाएगा। इधर फोर मेंबर की रिंग और इधर तुम्हारी ये कुछ सिक्स मेंबर की रिंग बनेगी। उसके बाद तो ये वाला स्टेप क्या था, ये स्टेप क्या था मेरा, इलेक्ट्रोसाइक्लिक था, इलेक्ट्रोसाइक्लिक, और उसमें रोटेशन भी उन्होंने पूछी है, तो रोटेशन चेक करते हैं कि यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हैं, तो कहोगे सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन। और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन कैसा सिस्टम है, four n plus two pi electron system है, जिसमें अगर मैं ये बड़े बच्चे हैं, बड़े बच्चों को प्रियंका चोपड़ा पसंद, थर्मल कंडीशन में तुम्हारी कैसी रोटेशन होगी, डिसरोटेशन, ठीक है। तो यहां पे मैं बोल सकता हूं कि जो फर्स्ट स्टेप इसमें इन्वॉल्व हुआ है वो है electrocyclic disrotation, dis six pi electron, six pi electron electrocyclic disrotation, पहला स्टेप। अब सेकंड चेक करते हैं कि वो क्या है, कि यहां पे कुछ ऐसा सिस्टम है, यहां पे इसके साथ रिएक्शन करने के लिए ऐसा सिस्टम दिया है। तो इसमें क्या हो सकती है कि तुम्हें यहाँ डाइइन दिख रही है, ये डबल बॉन्ड दो तुम्हें कॉन्जुगेशन में, ये डाइइन दिख रही है तुम्हें, और इसके साथ यहाँ पे डाइनोफाइल है। तो क्या होगा, समझो कि यहाँ पे तुम्हारी इलेक्ट्रोसाइक्लिक, सॉरी तुम्हारी यहाँ पे क्या हो सकती है, PERICYCLIC की साइक्लो एडिशन रिएक्शन, ये इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव कर जाएंगे। तो मैं यहाँ पे प्रोडक्ट बनाता हूं, क्या उन्होंने बना के दिया था, बस तुम्हें ये बताना था कि स्टेप क्या इन्वॉल्व है। देखो कुछ इस तरीके का सिस्टम है, यहां पे फोर मेंबर की रिंग है इस तरीके से, ये तुम्हारे सामने दिख रहा है तुम्हें, यहां पे डबल बॉन्ड आ चुका है। और मुझे बताओ कि अगर मैं यहां से साइक्लो एडिशन करा रहा हूं तो प्रोडक्ट कैसा बनेगा, एंडो प्रोडक्ट या एक्सो प्रोडक्ट? तो भाई सीओ ग्रुप साइड में है जो कि सेकेंडरी इंटरेक्शन प्रोवाइड करेंगे, तो यहां पे जो तुम्हारा प्रोडक्ट बनेगा वो एंडो प्रोडक्ट होगा। कुछ इस तरीके का ये प्रोडक्ट बना के ही दिया था, बस पूछा था कि रिएक्शन में तुम स्टेप बताओ, तो पहला step six pi electron electrocyclic disrotation है, और सेकंड स्टेप तुम्हारे सामने क्या हुआ है, सेकंड स्टेप क्या हुआ है, four plus two four plus two pi electron की साइक्लो एडिशन रिएक्शन है, साइक्लो एडिशन। तो ये तुमसे क्वेश्चन पूछा था और तुम्हें ये दोनों स्टेप वहां पे पहचानने थे। अब देख।